दोस्तों, क्या आपने कभी भिंडी की सब्ज़ी इस तरह से बनाई है जिस तरीके से आज हम बना रहे हैं? दोस्तों, आपने भिंडी हज़ारों बार बनाई होगी। सभी के तरीके भी अलग अलग होते हैं भिंडी बनाने के, लेकिन आज हम आपको एक यूनिक सा यहाँ पर तरीका बताएँगे भिंडी बनाने का। बहुत ही सिंपल और ज़बरदस्त तरीका है। आप हर बार इसी तरह से बनाएँगे अगर एक बार आपने ये भिंडी बना ली। दोस्तों, चलिए बनाते हैं आज की भिंडी। भिंडी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ली है ताजी भिंडी। ये मेरी ताजी भिंडी है। थोड़ी सी भिंडी मैं बनाऊँगी आज। भिंडी बनाने से पहले दोस्तों आपने इसको काटने से पहले अच्छे से इसको धो लेना है साफ़ करके और कपड़े से भी पोंछ लेना है ताकि पानी वगैरह इसमें कुछ ना रहे लगा हुआ। तो कॉटन के कपड़े से आप साफ़ कर ले या टॉवल से साफ़ कर ले। साफ़ करने के बाद आपने भिंडी के ऊपर और नीचे वाले सिरे जो है वो काट देने हैं और बीच वाले हिस्से को इस तरह से काटना है, ना ज़्यादा मोटा और ना ही ज़्यादा बारीक, इस तरीके से काट लेना है। भिंडी मेरी सारी कट चुकी है। अब डालते हैं दोस्तों पैन में तेल, गैस पर रख दे से गर्म होने के लिए। आप कोई भी तेल ले सकते हैं, सरसों का तेल ले सकते हैं। सरसों के तेल में भिंडी बहुत ही अच्छी बनती है। मैं यहाँ पर ले रही हूँ ऑलिव ऑयल और गर्म होने पर इसमें डाल लेती हूँ एक छोटा चम्मच राई या फिर मस्टर्ड सीड्स आप डाल सकते हैं। मैंने ली है यहाँ पर राई एक छोटा चम्मच और इसके साथ साथ मैं डाल लेती हूँ इसमें ताज़ा कड़ी पत्ता। तीन से चार कड़ी पत्ता है, ये मैंने तोड़ के डाल लिए हैं। एक चम्मच छोटे वाला इसमें जीरा लेंगे, saboot jeera, और एक मीडियम साइज़ का प्याज लेंगे। यहाँ पर मैंने छोटा छोटा काट लिया है चाकू से और इसको हम भूनेंगे। इसको ब्राउन होने तक हमने भूनना है। दोस्तों, जैसे ही हमारा प्याज थोड़ा सा भुन जाए तो प्याज भुनने के बाद थोड़ा सा हम डालेंगे इसमें हींग एक दो चुटकी और आधा छोटा चम्मच हम इसमें डालेंगे देगी मिर्च पाउडर। आप काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं और डालेंगे इसमें आधा छोटा चम्मच साबुत धनिया। साबुत धनिया जो है ये मुझे बहुत पसंद है, इससे जो सब्ज़ी का टेस्ट आता है ना दुगना हो जाता है। तो मैं साबुत धनिया इस तरह से डाल रही हूँ। आप चाहे तो इसमें कुटा हुआ धनिया डाल सकते हैं या फिर धनिया पाउडर डाल सकते हैं। अब इसको मिक्स कर देते हैं और डालेंगे इसमें एक छोटा चम्मच haldi powder. Haldi powder डालकर भी इसको मिक्स कर देते हैं। अब इसमें डालेंगे वही भिंडी जो हमने काट कर रखी थी और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे ताकि सारा मसाला भिंडी में आ जाए। ये लीजिए दोस्तों, मेरी भिंडी तो मिक्स हो गई है मसाले में। अच्छे से आपने मिक्स करना है और इसको थोड़ी देर के लिए ढककर पका देते हैं। दो तीन मिनट के बाद दोस्तों, जैसे कि मैं देख रही हूँ, भिंडी थोड़ी थोड़ी सी, ये थोड़ी सी पकनी स्टार्ट हो जाती है। इसको एक दो बार चलाते रहे ढक्कन हटा हटा कर और इसमें डाल लेते हैं दोस्तों अब हरी मिर्च। मैंने कटी हुई हरी मिर्च डाल ली है और डालेंगे हरा धनिया कटा हुआ। इसको भी मिक्स कर देते हैं और इसमें जाएगी दोस्तों लाल मिर्च पाउडर। मैंने थोड़ी सी ली है, आप अपने टेस्ट के अनुसार ले लें, क्योंकि हरी मिर्च भी इसमें डाली है तो आप अपने टेस्ट के अनुसार ले लें रेड मिर्ची पाउडर। और डालेंगे इसमें टेस्ट के अनुसार नमक, आधा छोटा चम्मच जाएगा इसमें गरम मसाला। अब इसको मिक्स कर देते हैं। अब दोस्तों इसमें सीक्रेट चीज़ जो जाएगी, जो आपकी भिंडी को डबल टेस्टी बना देगी, वो है ये कसूरी मेथी। कसूरी मेथी को आपने इस तरह से क्रश करके डालना है और इसको मिक्स कर दें। इससे जो आपकी भिंडी का टेस्ट आएगा ना, वो बढ़कर आएगा। आप इस तरह से कसूरी मेथी ज़रूर डाल लें। अब एक और सीक्रेट चीज़ जिससे आपकी भिंडी बहुत ही स्वादिष्ट बनेगी, एक लेंगे हम egg, इसको तोड़ लेते हैं और इस भिंडी में हम egg को डालेंगे। अगर दोस्तों आप egg पसंद नहीं करते, egg नहीं खाते, वेजिटेरियन है, तो आप इसी स्टेज पर इसको थोड़ा सा पका लें भिंडी को, आपकी भिंडी बहुत ही टेस्टी बनेगी। और यदि आप नॉन वेजिटेरियन हैं, अंडा खा लेते हैं और अंडे वाली भिंडी आप पसंद करते हैं, तो इस स्टेज पर आपने, जैसे कि मेरी ये आधी पक चुकी है, लगभग ये नब्बे परसेंट पक चुकी है मेरी भिंडी। अब इसमें डालेंगे जो अंडा तोड़ा था हमने, वो डाल लेते हैं। भिंडी आप इसी पैन में साइड कर दें। दोस्तों आप चाहे तो भिंडी को दूसरे बर्तन में भी निकाल सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ बार बार मांजने वाला झंझट नहीं करूँगी बर्तनों को, इसलिए मैं इसको साइड कर देती हूँ थोड़ा सा। और इसमें डालेंगे वही egg जो हमने तोड़ा है, इस तरीके से डाल लें। इसमें नमक मिर्च पहले ही डली हुई है सब्जी में, तो वो भी इसमें डल जाएगी। इस तरह से इसको थोड़ा सा पका लेते हैं भिंडी को साइड करके और धीरे धीरे इसमें मिक्स करते जाएं अंडे को। अच्छे से मिक्स होने के बाद देखिए दोस्तों आपकी भिंडी कुछ इस तरह से दिखाई देगी। तो ये लीजिए दोस्तों, भिंडी तो मेरी पक चुकी है अच्छे से। थोड़ा सा और इसको चला लेते हैं गैस पर। अभी मैं इसको तोड़ के भी दिखाऊंगी आपको। ये लीजिए दोस्तों, देखिए भिंडी मेरी पक चुकी है। बस ऐसे ही भिंडी आपने बनानी है। अगर आप ज़्यादा इसको पकाएंगे ना तो ये बिल्कुल भी टेस्टी नहीं लगेगी। वैसे सिंपल भिंडी भी बनाते हैं, ज़्यादा आप ओवर कुक कर देते हैं ना किसी भी सब्जी को, भिंडी हो चाहे दूसरी सब्जी, तो उसका टेस्ट ही बिगड़ जाता है। उसके सारे विटामिन प्रोटीन सब खत्म हो जाते हैं, पोषक तत्व जो है उसके सारे खत्म हो जाते हैं। इसलिए आप ओवर कुक कभी ना करें सब्जी को। तो ये लीजिए दोस्तों, मेरी सब्जी बनकर रेडी है। आप इसे सर्व कर सकते हैं, रोटी के साथ खा सकते हैं, पूरी के साथ खा सकते हैं। तो इस तरीके से मैंने ये भिंडी बना ली है। इसको सर्व कर लेते हैं हम। खाने में लाजवाब दोस्तों, देखने में भी बहुत ही बढ़िया लग रही है। तो इस तरीके से दोस्तों आप एक बार भिंडी बनाकर जरूर देखें यदि आप egg खाते हैं। और यदि egg नहीं भी खाते हैं तो बिना egg के भी इसको बना सकते हैं। बस आपने सारी प्रोसेस वही करनी है जो egg डालने से पहले की है। तो दोस्तों आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी, अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। और मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। और आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं कि हमें और कौन-कौन सी रेसिपी बनानी चाहिए। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।